Hello दोस्तों, welcome back everyone to Angel Trading Friend आज मेरा ये जो strategy है, ये swing trading strategy है दोस्तों मेरा चैनल में जो भी strategies अभी तक डाला है इसमें maximum पूरा internet strategies है इसके लिए बहुत सरा request आ रहा था कि swing trading करने के लिए कोई strategy के लिए बहुत सरा request आ रहा था सकते हैं और आपको stop loss कितना रखना है, entry कब करना है, stop loss का target कितना रखना है, वो सब डीटेल्स आपको बता देता हो, money management, compounding वो सब डीटेल्स मिल जाएगा आपको, with back tested data ये सब मिल जाएगा आपको ए वीडियो में तो strategy जाने से पहले दोस्तों, जो लोग मेरे वीडियो पहले बार देख रहे हैं, ये मेरा चैनल है, angel trading friend on youtube और मेरा whatsapp नमबर है 8095-876525, अगर कोई भी doubt है, को unquisition है, आपको कोई फाइल चाहे तो मेरे को whatsapp किजिए, इसमें बहुत सारा equities और commodities वीडियो मिल जाएगा आपको, बहुत इंग्लिश और हिंदी में, working professions के लिए ये चैनल बहुत easy है और बहुत helpful रहेगा, कि इसमें बहुत सारा strategies है, इसमें आपको तिरुफ दो मिनिट टाइम स्पेंड करना है, तेलिए दोस्तों, और और एक बा पाल, तो यह almost मेरा 33rd certificate है दोस्तों, मेरा जो भी followers है, subscribers है, उसमें से 33rd certificate है, so congratulations to everyone, और 20 और certificates आने वाला है, जो recently एक 60 days challenge कातम हुआ, almost 26 people successfully अचीव हुआ है target, so 26 people तो certified मिल जाएगा, तो जो भी certificate मिल रहे है, please मेरे को WhatsApp कीजिये, वो मेरे को एक confidence booster रहेगा, तो अगर 20 add हो जाएगा, तो almost मेरा number 50 cross हो जाएगा, इन में target of reaching 1000 certificates, 50 एक चोटा सा milestone है, फिर भी वो बहुत confidence देता है, कि क्योंकि almost 50 लोग का trading life settle करने का happiness है न, दोस्तों वो बड़ा है, तो जो लोग को यह मालूम ने, यह क्या है, this is certificate provided by Zeroda, Zeroda एक challenge देता है, कि आप लोग को 60 days trade करके उसमें आपको, आपका capital profit रखना है end of 60 days, अगर आप लोग को capital profit रखा है, तो आप लोग को यह certificate मिल जाएगा end of 60 days, equity में भी कर सकते हैं, आपको commodity में भी कर सकते हैं, दोस्तों, और इसका आपको अपस मिल जाएगा, तो दोस्तों, जो certificate मिल रहा है, please, मेरे को send कीजिए, कि यह मेरे को almost बहुत conference देता है, conference boost करता है, आगे और बडामे के लिए, okay, तो यह मेरा calls है, equity में, January मंत में जो मैंने जिया था, so January 1st week और 2nd week बहुत easy था, बहुत beautiful results भी बहुत अच्छा आया post अभी full swing trend में है, positive trend में almost 4,000 cross हो गया, 100 भी touch हो गया, so commodity में हमारे results were excellent, equity में भी बहुत अच्छा था, तो जो लोग equity चाहे तो यह भी follow कर सकते, जो लोग commodity चाहे तो भी यह follow कर सकते, तो चलिए, आज का जो strategy है, वो देखेंगे, यह strategy के लिए आप लोगको ज्यादा time spend करने करने का जुरूद नहीं है, जो भी working people है, जो 9-6 काम कर रहा है, जो भी business कर रहा है, वो सब लोग के लिए, सिर्फ आरउंड 3 o'clock 3.15 को आप alarm रखेंगे, आपको सिर्फ देखना है कि trade place करना ने, तो continue करना है, वो सिर्फ इतना देखके आपको आपका काम continue करना है, तो कैसे क बताता हूं, जैसे मैंने बताया था, 9-3.15 पे alarm रखेंगे, और यह strategy के लिए logic हमने जो use कर रहा है, वो है 20-day moving average का breakout, दोस्तो सुनने में बहुत easy है, 20-day moving average breakout, okay, strategy भी बहुत simple है, सुनने के लिए भी आशार है, पाट इसका जो result है, फाइदा है, वो बहुत superb और tremendous है, और मोस 200, 300, 400 percent return में आपको इसमें कमा सकती है, जैसे मैं बताया था, 3.15 पे आपको alarm रखना है, और आपको price कितना है, around 3.15, okay, daily, 3.15 का पास price कितना देखना है, अगर यह price 20-day closing average से ज्यादा है, तो हमको buy करना है, और अगर यह 3.15 का जो price है, end of the day price है, वो अगर 20-day closing average से नीचे है, तो हमको sell करना है, इतना ही है, very simple, and और एक important बात है, यह position strategy है, तो आपको यह daily करने का जरूरत नहीं है, मान लिजे, आज आपको आपका trend positive है, मतलब आपका price 20-day से उपर है, तो हम buy में रहेंगे, जब तक वो नीचे आता है, हमको buy में ही रहना है, okay, so इ अगर price 20-day average से उपर है, तो आपका trade continue कीजिए, daily trade place करने का सुपर नहीं है, आपका brokerage पैसा भी बज जाएगा, okay, आप Excel दिखाने से आप लोगो और clear item मिल जाएगा, but अभी हमारा जो entry है, logic है, इतना ही है, buy greater than 20-day close average, and sell below 20-day close average, okay, यह 20-day close average आपको chart से भी मिल जाएगा, न और इसका stop loss क्या है, stop loss यह है, crossover is stop loss, crossover मतलब क्या है, मान लिजिए अगर आप positive trend में आगी, closing price is greater than 20-day average, okay, so crossover का मतलब जब यह closing price 20-day average से नीचे आता है, उस दिन को हम crossover बोलते है, उस दिन हमको sell करने, तो यह हमारा stop loss रहेगा, ज्यादा confusion नहीं है दोस्तों, मान लिजिए negative होता है, तो उस दिन हमको sell करना है, okay, money management दोस्तों, very simple, very easy, एक lot purchase करने के लिए आपका पास minimum 50,000 capital रहना है, तो बहुत लोग मेरे को बोलता है, पुछता है, sir, एक lot purchase करने के लिए आमको, सिर्स 10-15,000 का ज़रोत है, फिर यह 50,000 capital क्यों है, दोस्तों, यह part of money management है, आपको सब को मैं already educate किया हूँ कि 5%, don't lose more than 5%, यह golden rule of money management होता है, तो वो सब rules follow करने के लिए, हमको यह money management policy है, one lot purchase करने के लिए minimum 50,000 capital चाहिए, और compounding करने है, at every interval of 50,000, okay, so अगर आप लोग का पास 1 lakh capital है, तो आपको 2 lot purchase करने, दोस्तों, इसमें यदा time को ज़रोत नहीं है, सिर्फ आपको invest करके चोडने का, almost, आपको trade मिलेगा, 10 to 15 trades ही मिलेगा एक year में, तो आपको ज्यादा लोक्सा नहीं है, ज्यादा time का भी जरोत नहीं है, okay, so this is part of money management, okay, so before going to the summary, मैं आपको excel दिखा देता हूँ, ताकि आप लोग को और clear understanding मिल जाएगा, दोस्तों, यह HDFC bank का data है, जिसमें आ data कितर से लेना है, NSE से लेना है, ने तो 010 broker से लेना है, ने तो investing.com से लेना है, तो मैं simple बोलता हूँ, चीज बोलता हूँ, always trust the owner not be broker, okay, so हमने यह जो trade place कर रहे है, यह NSE में place कर रहे है, so almost, हमेशा data download करना है, तो NSE से लेजे, अगर आप लोग को data download करना में मुश्किल हो र average लिजिए, okay, तो यह जो दिकार आपको on 21st row, मैंने क्या किया है, previous 20 days का closing average लिए, okay, so you can see the formula, average G2 to G20, okay, so 20 days का average मिला में रुको 1233, तो अभी strategy buy और sell करने के लिए, आपको क्या देखना है, सिर्फ इतना देखिए कि closing price, closing price का pass, almost लिए 1292, यह exact 1292 पे रेल यहने का 0 नहीं है, क्योंकि यह almost greater than 1233 अल्यदी है, तो अमको जितना भी 4-5 points buffer नहीं से भी कोई प्रलम नहीं, क्योंकि यह position strategy है, okay, so इसका मतलब क्या है, यह यदर मैंने 1 और 0 डाला है, 1 का मतलब यह है कि closing price is greater than the average, okay, और 0 का मतलब है, closing price is less than the average, so यह जो particular line पे देखना है तो यह हमको buy signal देखना है, क्योंकि closing price is greater than 20 day average, so हमने buy किया at 1 to line 2, तो अभी हमको crossover के लिए wait करना पड़ेगा दोस्तो, देखे, पूरा देन 20 day average से उपर है, तो हमको sell करने का ज़रोद नहीं है, हमको lot रखना पड़ेगा हमारा pass, अगर contract expiry हो रहा है, तो immediately end of the day sell करके, नया lot में purchase कर लिजे, तो यह से lot continue करना है हमको, price continue करना है, और इधर देखे, crossover हो गया, तो यह ही मैंने बता रहा था crossover, okay, crossover का मतलब trend change हो रहा है, from 1 to 0 trend change हो गया, कैसे हुआ देख लिजे, price हमारा closing price 1649 है, और यह 20 day average से नीचे आ गया, okay, open price भी नीचे है, बट फिर भी मैंने जेशे बताया था, wait for end of the day, okay, 2-3 points से जाता, तो wait for end of the day, end of the day 1649 is less than 1657, तो हमको sell करना है, हमने उदर 1292 पे buy किया था, इधर मैंने formula डाला देखे, 1292 पे buy किया था, और अभी 1649 पे sell हो गया, तो अर्मोद 357 points का profit है, okay, दोस्को, so इधर देखे, previous day देखे, price था 1664 ये 20 days average से उपर ही है, तो हमारा price low आचली आया था नीचे, बट फिर भी end of the day वो उपर था, इसके लिए हमने कुछ sell ने किया था, हमने वेट किया और एक दिल, और next day देखे, clear cut आपको idea मिल गया कि trend नीचे आ रहा है, तो हमने sell किया, okay, तो next और एक example देता हूँ, तो इधर जो crossover में आपको फिर से sell side लेना है, ये selling features आपको only futures लेने से ही होगा, आपको equity में ये sell features नहीं मिलेगा, तो आपने 1649 पे sell किया, और अगें फिर से trend चेंज होगया, on 10th July, okay, price हमारा है 1667, हमको minus 18 points को profit है में जिगा है, तो इधर 1649 minus 1667, okay, तो हमको इधर minus 18 point मिला, फिर और एक example देता हूँ, तो ये जो trend चेंज हुआ, at 1667, तो हमको positive trend है, तो इस दिन पे हमको buy करना है, we bought at 1667, और next trend कब चेंज हो रहा है, जेखना पुड़ाएगा, okay, तो इधर लाके, almost on 17th August को trend change हो गया, and price था 1765, वो नीचे आगया, closing average से नीचे आगया, इसके लिए हमने sell किया, हमारा, जो जब देखेगा तो 1667 पे हमने buy किया था, भी 1765 पे sell किया हमने, तो almost 98 points का profit है, so दोस्तों इतना ही है, very simple है, आप देखेगा तो minimum 1 और 2 months में aki trade signal मिलेगा आपको, और आप continuous position में रहेंगे, इसमें ज्यादा brokerage cost भी नहीं है, और बूर simple है, तो देखेगे, एडिया दे तो आपको कितना profit मिलेगा, so 3915 points, इस मतलब क्या है, 3915 into एक lot में आपको 600 shares मिलेगा, HFC bands में, तो almost 1,89,000 रुपीज का profit है दोस्तों, और आपको investment क्या था, investment सिर्फ 50,000 था, with 50,000 आप लोग ने 1,89,000 कमाया और ये भी बिना compounding, compounding का rule बताया था मैंने, जब 50,000 capital एक लाग होता है, तो उस ताम हमको lot size double करना है, अगर compounding करा तो ये जो total profit है आपका जाएगा, almost 5,6,000 का उपर भी जाएगा, तो strategy इतना ही है, बहुत simple है, 2016 का भी backstreet करके देगा हमेने, okay, तो ये लाइन पर points डाला हमेने, almost 435 points का profit है, तो देकिम कि अगर 435 है तो कितना profit मिलेगा हमको, almost 261,000 profit है without compounding, 50,000 capital, almost 5 times multiply हो गया, और इसमें transaction cost भी कम है, आपका brokerage cost भी कम है, तो almost full 99% profit मिलने का आपको chances में, ये जो 261,000,000 देका रहा हमेने, उसे फूरा मिल जाएगा, और slippage भी कम रहेगा, क्योंकि साल में सिर्फ 10-15 बार आपको ट्रेड ले रहे है, ज्यादा slippage भी रहेगा, कि तो 315 का बाद ट्रेड ले रहे है, और जिसको ज्यादा time नहीं spend कर सकते हैं, और beginners है, जो भी लोग है, ये strategy उसे कीजिए, सुनने के लिए बहुत easy है, बट इसके returns आपने देखा होगा, बहुत बहुत बढ़िया है, almost 4-5 times बिना compounding आपको money multiply कर सकते हैं, और अगर compounding कर रहा है, तो उसका results और भी better रहेगा, beautiful रहेगा, तो चलिए दोस्तों, मैं summarize कर देता हूँ, alarm रख लिए 315, इसका बाद सिर्फ price देखे, अगर वो ऊपर है ये नीचे है, सिखे, हमारा 20 days moving average से, closing average से, अगर उपर है तो buy कीज़े, अगर नीचे है तो sell कीज़े, उतना ही है, very simple, तो जो मेरे वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो don't forget to subscribe मैं चैनल, अगर ये फाइल चाहिए, जो back-tested फाइल चाहिए, और जो भी doubt से confusion है, मेरे को whatsapp कीज़े, मेरा number है 8095-876525, और दोस्तों important चीज़ है, अगर आप लोगो को upstock join करना है, तो मेरा link यूज कीज़े, जो मेरे वीडियो का नीचे description में डाला है, तो use करने से आपको 50% discount मिलेगा, मेरा paid calls और paid trading course से, दोस्तों आपने पहले वीडियो का starting देखा होगा, जो मेरे paid cost दे रहा है, crude में और equity में, अगर आपनों को वो लेना है, तो आपको मेरे को whatsapp कर सकता है, अगर वो अगर fees में आपको 50% discount चाहिए, तो में यह link यूज करके आपको भी join करता है, जेरा दोर upstock, दोनों beautiful है, दोनों अच्छा है, तो अगर आपका मत्री जो भी use करना है, तो use कर सकता है, ओके दोस्तों, thank you and have a nice day.